नमस्कार दोस्तो स्कूल कनेक्ट में आपका स्वागत है आज के हमारे सेशन में हम यह देखेंगे कि किस प्रकार से एक open source software जिसका नाम open shot है जो video editing के काम आता है उसको use करना है तो सबसे पहले हमने क्या करना है google में जा करके video editing या open shot जो भी नाम से आप search करो आपको एक website मिलेगी जो होगी openshot.org जैसे ही आप openshot.org पे जाओगे आपको यहाँ पर बहुत सारे option दिखाई पड़ेंगे यहाँ पे हम लोग इसे download भी कर सकते है यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ बाकी जैसा free और या price वगेरा नहीं यहाँ पे donate लिखावा है क्योंकि यह free software है अगर आपके पास में 32 bit वाला है तो आपको यहाँ पे जो download के नीचे आप दिखिए 32 bit लिखा है वहाँ पे click करना पड़ेगा फिर जैसे ही आप click करते हो आपका download चालो हो जाता है आपका download चालो होने के बाद आपको location पूछे का कहा save करना है आपने उसे location बताना है और वहाँ पे वो save हो जाएगा आप download section में जैसे आप shortcut control J दबाओगे तो आपको download section में आपका software open shot download होता हो दिखाई देगा यह सिर्फ 131 MB का software है यह जल्दी download हो जाएगा और ज़्यादा जगा भी लेता नहीं है फिर आपने इसे double click करना है आपके double click होते ही यह जो file है यह run होना चलो हो जाएगी फिर आपने language select करना है आप इसमें से English है English British लिया और OK कर दिया इसके बाद आप accept the agreement करोगे agreement आप check करना चाहो तो कर सकते हो और next बोल दोगे आप location path बदल सकते हो या तो C में रखे तो भी चलेगा फिर आपने यहाँ पर हम create desktop icon click करके फिर आगे next बोल दे आपके next बोलने से आपको फिर install का option आएगा आपने install पर क्लिक कर देना है फिर ही अपने time पर install होता रहेगा यह आपका software पुरी तरह से install हो जाता है आपके desktop पे open shop video editor का logo आपको दिखाई पढ़ने लगता है अब आप इस logo को क्लिक करके आपको यह हैं जैसे ही आप install करना चालू करते हो आपको यह टूर दिखा कर टूटूरियल में आपको सारा process भी समझा देता है थैंक यू